नमस्कार भाई लोगों, कैसे हैं आप लोग? देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि आप में ऐसा एक्स्ट्रा क्या है कि मैं आपको ज़्यादा सैलरी दूँ और सामने वाले को कम दूँ? आपके अंदर ऐसा एक्स्ट्रा क्या है कि मैं आपको ही प्रमोशन दूँ और इसको प्रमोशन नहीं दूँ? देखिए, ये जो होटल इंडस्ट्री है ना, ये आपके एकेडमिक मार्क्स से, एकेडमिक नॉलेज से इसका कोई लेना देना नहीं है। इस इंडस्ट्री में आपका अगर इंटरपर्सनल स्किल्स अच्छा है, आप लोगों से अच्छे से बात कर सकते हैं, you are good in convincing people, you are good in talking to people, और आपका प्रोडक्ट नॉलेज वगैरह अच्छा है, मतलब अगर आपका टेक्निकल नॉलेज अच्छा है तो इस इंडस्ट्री में आप बहुत अच्छे से ग्रो कर जाते हैं। बट प्रॉब्लम क्या होता है कि हमें इस इंडस्ट्री में गाइड करने वाले लोग बहुत कम हैं और हम क्या करते हैं कि एक रेगुलर सा डिग्री या डिप्लोमा कर लेते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है, करना चाहिए, कर लेते हैं और करने के बाद हम कोई भी होटल या रेस्टोरेंट ज्वाइन कर लेते हैं और धीरे-धीरे इस करियर में आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको अपने करियर को देना है रफ्तार, मतलब अगर आपको इस इंडस्ट्री में तेज़ी से बढ़ना है, आप भी ये चाहते हैं कि मेरा प्रमोशन जल्दी से जल्दी हो, मैं भी ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाऊँ, सैलरी कमाऊँ, तो आपके पास आपके डिग्री या डिप्लोमा के अलावा कुछ एक्स्ट्रा होना चाहिए जो कि आपको दूसरे लोगों से अलग करेगा। इसके लिए बहुत तरह के सर्टिफिकेशंस या बहुत तरह के स्पेशलाइजेशंस मार्केट में मौजूद हैं, बट अगेन प्रॉब्लम ये है कि हमें गाइड करने वाला कोई नहीं है। अगर आपका area of interest food and beverage service है और आपके पास किसी भी प्रकार का सर्टिफिकेशन है wine में या spirit में, तो 100% आपका जो ये करियर है ये बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं WSET, जिसका कि फुल फॉर्म है wine and spirit education trust. ये कोर्स हमें क्यों करना चाहिए, ये कोर्स हमें कब करना चाहिए, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कितना पैसा लगता है, कहाँ से होता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इसकी क्या वैल्यू है, ये सब जो डिटेल है मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस WSET का सारा का सारा जो डिटेल है आपको मेरे instagram पे मिल जाएगा। मैं इसका स्क्रीनशॉट खींच करके अपने instagram के ऊपर मैं डाल दूंगा। instagram से ये याद आया कि आज के डेट में मैं instagram के ऊपर मैं हर दिन नई नई स्टोरीज डाल रहा हूँ सारे डिपार्टमेंट्स को लेकर, और आप लोगों में से बहुत सारे लोग जो हैं उसका फ़ायदा उठा रहे हैं। करीब 4000 से 5000 लोग जो हैं वो डेली स्टोरीज को देख रहे हैं। तो अगर आपने भी मेरे को instagram पे फॉलो नहीं किया और आप इंडस्ट्री की नॉलेजेस चाहते हैं, तो you should definitely go and follow me on my Instagram पे, जहाँ पर कि आपको बहुत सारे नॉलेज मिलते हैं इस इंडस्ट्री को लेकर के। सबसे पहले बात करते हैं हम कि यहाँ पर हमें कितने प्रकार के जो कोर्सेज हैं वो पढ़ाए जाते हैं। देखिए, नंबर वन, इनके पास सर्टिफिकेशन होता है wine का, जो कि लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 और लेवल 4 होता है। मैं सारे लेवल्स के बारे में डिटेल में आपको थोड़ी देर बताऊंगा। उसी प्रकार से spirit होता है इसके अंदर लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, और उसी प्रकार से आपके पास sake होता है लेवल 1, लेवल 2 एंड लेवल 3। <clears throat> सबसे पहला सवाल WSET, जैसे कि मैंने आपको पहले ही इसका फुल फॉर्म बताया, wine and spirit education trust, ये जो है एक यूके बेस्ड बॉडी है, मतलब लंदन सर्टिफाइड ये इंस्टीट्यूट है। और आपके नॉलेज के लिए मैं ये बता देता हूँ कि this is world's largest certificate provider in wine and spirit education.
दूसरा सवाल ये है कि आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए? wine भी है, spirit भी है, sake भी है, तो आपको कौन सा कोर्स करना चाहिए? देखिए, अगर मेरी समझ से आप बात मानेंगे तो आपको wine का कोर्स करना wine का कोर्स करना चाहिए। इसके बहुत सारे लॉजिक है मेरे लिए। सबसे पहले बात तो ये है कि wine जो है बड़ा वाइड है। इंटरव्यूज़ में मोस्टली wine के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और होटल के अंदर में भी जो wine होते हैं वो ज़्यादा कन्फ्यूज़न पैदा करते हैं, क्योंकि बहुत तरह के wine होते हैं, red wine, white wine, spirit वगैरह तो हमें याद हो जाता है, बट वाइन्स में हमेशा मुश्किल होती है। So if you are looking for a good and flourishing F N B career, तो आप जो जो सर्टिफिकेशन है आप हमेशा वाइन्स में लें। Do not waste your money in spirit and sake, go for the wine certification. सबसे पहला जो लेवल होता है that is called a level one. अब लेवल वन जो है, सबसे पहले ये समझने की कोशिश कीजिए कि ये किसको करना चाहिए लेवल वन। जो लेवल वन है वो सबसे स्टार्टिंग जो प्रोफाइल होती है, सर्टिफिकेशन होती है, ये होती है। तो लेवल वन जो भी इस इंडस्ट्री में बिल्कुल फ्रेशर हैं या अभी कॉलेज वगैरह में पढ़ रहे हैं, I recommend कि आप लेवल वन से शुरू कीजिए। तो हम पहले ये देखते हैं कि आपको लेवल वन में जो है वो क्या-क्या पढ़ाया जाएगा। सो wine के लेवल वन में आप बेसिकली पढ़ेंगे the main types and styles of wine, common wine grapes and their characteristics, wine को स्टोर कैसे करें, सर्व करें, wine और फूड जो हार्मनी होती है, मतलब wine एंड फूड पेयरिंग, आपको ये बताया जाएगा। और दूसरी बात कि आप wine को कैसे डिस्क्राइब करेंगे अपने गेस्ट को, अपने कस्टमर्स को, according to the standard of W S E T. तो ये बेसिकली आपको लेवल वन में पढ़ाया जाएगा। अगर हम लेवल टू की बात करें तो लेवल टू जो भी बिगिनर टू इंटरमीडिएट लेवल है, मतलब जिनका इंडस्ट्री में दो साल, तीन साल, चार साल हो चुका है, they can go for level two certification course. और लेवल टू में आपको मोस्टली पढ़ाए जाएंगे कि आप how to taste and describe wine, आप wine को कैसे टेस्ट करेंगे, डिस्क्राइब कैसे करेंगे, क्या-क्या इन्वायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं वाइन्स के बनने में, मतलब बेसिकली जो आपको कॉलेज में पढ़ाया जाता होगा तेरियोर वगैरह, आपको यहाँ पर ये समझाने की कोशिश की जाएगी। Different types of red grape and white grapes, आपको अलग-अलग तरह के ग्रेप्स और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को समझाने की कोशिश की जाएगी। And that is all will be taken in level two. अब जो लेवल थ्री है, this is a advance level, जो कि इंडस्ट्री में जिनका सात साल, आठ साल, नौ साल, दस साल हो गया है, now they are looking for a profile of beverage manager या food and beverage manager, अगर उस तरह के प्रोफाइल को आप ढूंढ रहे हैं तो that will come under level three. और लेवल थ्री के अंदर में ये जो कोर्स है आपका और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। अगर मैं बताऊं तो यहाँ पर आपको लोकेशन के बारे में बताया जाएगा, wine मेकिंग कैसे होती है, maturation, bottling, still wine, sparkling wine, wine को हम कैसे टेस्ट करें, डिस्क्राइब करें। सो जैसे जैसे आप लेवल बढ़ाएंगे वैसे वैसे जो आपका wine का नॉलेज जो है वो डीप होता जाएगा। And then the level four which is the final level, ये होता है बेसिकली आपको एक डिप्लोमा का जो सर्टिफिकेट देते हैं वाइन्स के अंदर में। तो ये हो गया आपके टोटल चार लेवल। मैं फिर से आपको बताता हूँ, लेवल वन बिल्कुल ही बिगिनर लोगों के लिए जो कि कॉलेज में है या अभी इंडस्ट्री में एक साल दो साल हो चुका है। लेवल टू अगर आपने तीन साल चार साल निकाल लिया है, बिगिनर टू इंटरमीडिएट लेवल, और लेवल थ्री हो गए थोड़े से एडवांस लेवल में, और जो डिप्लोमा है that goes for a high profile, जो कि wine वगैरह में ही अपना करियर बनाना चाहते हैं, they can go for level four. अब हम बात करते हैं इस कोर्स की एलिजिबिलिटी की, मतलब इस कोर्स को अगर आप करना चाहते हैं तो आपका एलिजिबिलिटी क्या होना चाहिए। देखिए, एलिजिबिलिटी ये है कि if you are on a drinking age, मतलब आप अपने कंट्री में, अपने स्टेट में, आपके सरकार द्वारा जो भी निर्धारित पीने की उम्र है लीगल, अगर आप उस उम्र के हैं, you can enrol for this course. Basically मोटा मोटी अगर आप 18 साल से ऊपर हैं then you can definitely go for this kind of course. Next सवाल ये है कि आपको ये सर्टिफिकेशन कैसे मिलता है। देखिए, आपने जिस भी लेवल के लिए आपने इनरोल किया हुआ है, आपको पहले पढ़ाया जाएगा। पढ़ाने के बाद आपका एक एग्जाम होता है। मोस्टली आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दिए जाते हैं और आपको एग्जाम में पास होना है। अगर आपके 70% से ऊपर मार्क्स आते हैं then you are given this certificate and you are considered to be pass. अगर आपके 70% से नीचे मार्क्स आते हैं then you fail this examination. तो आपको 70 प्लस रखना पड़ेगा अपना स्कोर, और अगर आपने ये एग्जाम क्लियर कर लिया तो आपको जिस भी लेवल में आप थे आपको उस लेवल का जो सर्टिफिकेट है वो मिल जाएगा। अब अगर हम बात करें कि हम अगर ये कोर्स को करना चाहते हैं तो हम कैसे कर सकते हैं। देखिए, ये बॉडी है लंदन की, तो ऐसा नहीं है कि हमें लंदन में जाकर के पढ़ाई करनी है। इंडिया में बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जिन्होंने इसका वो लिया हुआ है, अब हम फ्रेंचाइज लिया हुआ है जहाँ पर हमें ये कोर्स कराए जाते हैं। मैं आपको पांचों इंस्टीट्यूट के नाम बता देता हूँ। सबसे पहला इंस्टीट्यूट है द सोला विनियार्ड्स, जो कि नासिक में है और इसका बॉम्बे में भी मेन ब्रांच है, जहां पर जाकर के आप इनरोल कर सकते हैं। दूसरा है सोनल हॉलैंड wine एकेडमी, इन सब का डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीसरा है इनोटिसा बेंगलोर में, दूसरा है तुलेहो पताल्स, this is in New Delhi, and तीसरा है आई I H M Kolkata. तो टोटल पांच जगह हैं जहां पर से कि आप इनरोल कर सकते हैं। इन सब के जो वेबसाइट्स हैं आपको इसी wset के वेबसाइट पर अगर आप जाएंगे, आप लोकेशन इंडिया डालेंगे तो आपको ये पांचों जो है इंस्टीट्यूट मिल जाएंगे। आप वहां पर जाकर के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब ये ऑनलाइन भी कर सकते हैं, आप क्लासरूम भी कर सकते हैं, बट मेरे, मेरा मानना ये है कि क्लासरूम में जाकर ये करने का कोई फ़ायदा नहीं है। आप सिंपल सा ऑनलाइन कोर्स करो, आपको सर्टिफिकेट भी जो है वो ऑनलाइन मिल जाएगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि बॉस पैसा कितना लगेगा, मतलब how much we need to pay अगर हम इस सर्टिफिकेट को लेना चाहते हैं तो। देखिए, अगर हम लेवल वन की बात करें तो आपको टोटल पैसे लगने वाले हैं 9400। ये सब डिटेल मैं आपको बता रहा हूँ जो भी मुझे इंटरनेट से मिले हैं। दूसरा, अगर आप लेवल टू का एग्जाम देते हैं तो आपको लगेंगे टोटल 32,000 और अगर आप लेवल थ्री दे रहे हैं तो आपको लगेंगे 95,000। करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you very much guys, take care, bye bye.